ब्रेके बाद आप सभी का फिर सो स्वागत है और शुरुआत करते हैं च्छतरपूर से जा च्छतरपूर से एक बड़ी खबर मिल रही है मिठाई की दुकान में भीशन आग लगी आसपास की दुकानों में भी आग की चपेट में आगे हैं और ऐसे में सिलेंडर फटनी की आश्रंका यहां जताई जा रही है पुलिस जाच कर रही है तो शुचना मिलते ही जैसे पुलिस मौके पर पहुंची तो यहां जाच परताल पुलिस की तरफ से शुरू करती गई है और देखें तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां लगतार आग भुचाने का प्रयास यहां किया जा रहा है और ऐसे मिछातरपूर की तस्वीरे मिठाई की दुकान में यह भीश्वन आग लगी सिलेंडर फटना यहां कारण बताय जा रहा है फिलाल और पुलिस मौके पर पहुचकर जाच परताल कर रही है और कारण को एक बार फिर यहां पता लगानी की कोशिश कर रही है क्योंकि मिठाई की दुकान में आग लगने से जो आसपास की दुकानी थी वो भी आग की चपेट में आगी है फिलाल जन्हानी की किसी तरह की कोई खबर सामने नहीं आ रही है और ऐसे में पुलिस मौके पर पहुँच कर जाच परताल में जुट गई है जहां पुलिस आगे की जाच शुरू करती है फोन लाइन पर मरसात समवादता राधिश्याम सोनी जुड़ गया है राधिश्याम फिलाल वज़ा क्या बताई जा रही है और क्या कोई जन्हानी की खबर अगल वगल की दुकान वहां भी आगे है और अभी तक मतलब काबू नहीं पाया गया है याज पर लगातार आग बगड़ रही है अगल वगल की दुकानदार भी उससे प्भावेश हुए है फिलाल जन्हानी की कोई खबर लेकिन पुलिस वारी पुलिस वाल मौकी पर है जो कि जन्दा आस्पार जाती दूर करते हैं क्योंकि अभी पास प्रेंटर सेंडर और रखे हुए हैं कि इसमाई गल करते हैं तो कोई भी सथा उससे नहां नहीं हो सकती है पुलिस वाल मौकी पर पहुँचकर और भी कारण यहां पता करने की कोशिश कर रही है कि क्या वाकई में इसलेंडर फटा या कोई और वज़ा है और ऐसे में आग को फिलाल बुजा दिया गया है लेकिन फायर प्रगेट की टीम मौके पर पहुँचकर एक बार फिर अपनी चांच में शुरू हो गई है मादर प्रदेश में स्कूल